प्रेंड्स क्लास 10 के बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक 100% जिसके आने की संभावना रहती हैं यह है ब्लीचिंग पाउडर अगर आप कहें कि क्लास 12 में यह क्लास 10 में जो सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्लास 10 के लिए वो है ब्लीचिंग पाउडर क्लास 12 में भी इससे एक कनवर्जन आता है तो आप यह 10 के लिए 12 के लिए बहुत इंपोर्टेंट है ब्लीचिंग पाउडर क्लास 10 का सबसे इंपोर्टेंट आप इसको CAOCl2 इसका जो फॉर्मिला है वो CAOCl2 है calcium oxy chloride इसका chemical name calcium oxy chloride calcium oxy chloride चलते हैं है क्या ब्लीचिंग पाउडर इस a calcium oxy chloride जो मैंने उपा लिखा वो ही या नीचे लीख दिया The chemical formula of bleaching powder is Caocl2 and it is also called इसको हम chloride of lime भी कहते हैं ओके इतना आपको clear हो गया हुआ Next, इसकी जो preparation आप देखेंगे ऐसी आप class 10 में भी बोल्ड एक्जाम में भी करेंगे CaOH whole twice जिसे हम calcium hydroxide कहते हैं या slack lime कहते हैं मैंने यहाँ नीचे सब कुछ लिखावा इसको slack lime कहते हैं या calcium hydroxide कहते हैं यह आपका जितने भी एक्जाम रहते हैं कोई भी एक्जाम होगा वहाँ यह ज़रूब पुछा जाएगा slack lime किसे कहते हैं तो CaOH whole twice plus Cl2 अगर इसमें calcium hydroxide में chlorine को मिलाए जाता है तो Caocl2 plus S2 बनेगा If CaOH whole twice is treated with या calcium hydroxide is treated with chlorine we get calcium oxy chloride या इसे bleaching powder कहते हैं और पानी निखल जाएगा preparation of bleaching powder आपने देखा होगा कि जो preparation of bleaching powder थी वो यह है और अब properties of bleaching powder आपको नीचे दिखाई दे रहा है कि इसकी properties क्या है यह देखी जो कि आप लोगों के लिए बहुत important है यह बहुत बार conversion में पूछा जाता है कि इसकी property यह preparation है ऐसे हम बनेगे यह इसकी properties एक लिख रहा हूँ है कि Caocl2 bleaching powder पे अगर dilute S2SO4 के साथ क्रिया की जाती है तो calcium sulfate बनेगा CL2 बनेगा और H2 बनेगा यह बहुत important है यह आपके बार conversion में पूछी जाती है अब है use of bleaching powder bleaching powder का उप्यूप देखेंगा तो bleaching powder is used for a disinfecting water supply अगर water क्या हो जाता है आपका खराब supply रहती है infected रहता है तो उसकी supply में हम bleaching powder उसमें डाल देते हैं that is for making to drinking water free from jumps ताकि jumps क्या हो जाए उससे kill हो जाए मर जाए जो next इसका use है वो आप देखेंगे bleaching powder is used for making chloroform chloroform बनाने में bleaching powder का use किया जाता है next bleaching powder is used for making wool unshrinkable जो उन के कपड़े होते हैं वो unshrinkable हो जाते हैं स्रिंक नहीं होते हैं bleaching powder is used as an oxidizing agent और इसका परियोग हम oxidizing agent के रूप में भी करते हैं आपके बहुत सारे industry में chemical industry में तो अगर आपने मेरा चैनल अभी तक like और subscribe नहीं किया गया है तो आप इसे like और subscribe करें अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप नीचे जरूर कमेंट्स करें ताकि मैं आप लोगों के लिए जो next इससे भी अच्छा वीडियो लेका सकूँ तो thanks for watching